दोस्तो जो ब्यक्ति कबुतर पालता है तो बहाँ पर भूत प्रेत आत्माओं का बसेरा कुछ इस्पिरकार होता है जिससे दरने की बात यहां पर होती है जानिए कबुतर पालने के पांच बड़े नुकसान दोस्तो कबुतर देखने में काफी जादा सुन्दर और मासूम नजर आते हैं कबुतरों को छोने पर एक मकमली एहसास होता है जो हमें बहुत खूपसूरत लगते है आपको बता दी कबुतर आपके घर की छद पर और बालकनी में जरूर ही आते होंगे या कबुतरों को आप पता है कबुतर आपकी किस्मक को बदलने में बहुत एहम भूमिका निभाते हैं लेकिन कुछ गल्तियां होने पर कबुतरों से नाकरात्मक उर्जा भी खिची चली आती है इसके अलाबा अगर आपके घर में कबुतरों का घोसला बना हुआ है तो आपको साबधान हो जाने की जरूरत कहां कहां पड़ती है वो भी हम आपको बताने बाले हैं तो चली जानते हैं दोस्तों बास्तु बिज्ञान के अनुसार ऐसा माना जाता है कि जहां पर कबुतरों का घोसला होता है या कबुतर पाले जाते हैं अगर बहां की साब सपाई ठीक तरह से ना हो तो नाकर नाकरत्मक उर्जा आने का खतरा हमेशा बना रहता है यहां तक कि कोई घातक बिमारी भी आपको लग सकती है कबुतरों की पौटी या कोई बिमार कबुतर काफी लंबे समय से ठीक ना हो तो और इन चीजों पर ध्यान न दिया जाये तो घर में निगेटिबिटी तुरन आती है बही नाकरत्मक उर्जा को नश्च करने के लिए कबुतर पालन में एक जोड़ा काला एक जोड़ा सफेद का हमेशा होना चाहिए काले कबुतरों का जोड़ा नाकरत्मक उर्जा को धूर भगाता है और सफेद कबुतरों का जोड़ा सुक शांती को दर्शाता है बा साकर आत्मक उड़जा की उत्पत्ती करता है दोस्तों जरूरी जानकारी कबुतरों को प्यासा और भूका रखने पर आप हजार गुना पाप के भागीदार बन सकते हैं ऐसी गलती कभी न करें कबुतर पाले हैं तो पानी पिलाना और खाना खिलाना भी आपका अधिकार है तो दो तो धन्यवाद